तो आज के वचन में जाने से पहले मैं एक चीज बताना चाहता हूँ, आज का वचन क्या है? आज के वचन एक आपके प्रिशन के अनुसार है, आपके एक क्वचन के अनुसार है, कई लोगों के जीवन में कोई ना कोई तकलीफ आती है, प्रॉब्लम्स आती है, आज मैं आप तो वेत्ती निराश हो जाता है जा उसने कोई रिपोर्ट कराई और रिपोर्ट में उसे बैड नीज मिले जब आप निराश हो जाएं आपको क्या करना चाहिए अचानक से आपके लाइब में कुछ निराशा आ जाए आपको पता चलिए आपका हस्बंड किसी से पून पे बात कर रहा है और आप निराश हो जाए गुस्से से बर जाए तो आपको क्या करना पड़ेगा आपको पता चले आपको बच्चा जो काफी बूरी संगत में रहता था और आपको पता चला पूर नशा करना शुरू कर चुका है अचानक से बैड न्यूज आपके गर में आई दो तरह के न्यूज आती है ना गुड न्यूज बैड न्यूज गई वक्त मेरी टीम मुझे बोलते है पाथ पाजी एक good news है एक bad news है खालिलोई sweet bad news हालिलोई है तो मतलब क्या है कई वक्त क्या होता है एक good news एक bad news आती है हमारी जीवर में वाइबल में अगर खुशी है तो आनद मना दुख के दिन सोच मतलब प्रभ्म ने एक संगिस से रखा है तो कई वक्त आपकी लाइफ में जब बैड नियूज अब हर एक जीवन में खुशी और गम का समा आता है जिन्दकी साइकल की तरह कभी हवा कम होगी कभी फुल कभी अच्छी जिन्दकी चलेगी तो इसी तरह क्या है जब दुख आए जब बैड नियूज आपके जीवन में आए तो उसमें क्या करना है मतलब बूरे हलातों में मुझे क्या करना चाहिए तो मैं एक वाइबल में से एक स्टोरी बताऊंगा एक पूरे अद्याई की स्ट करने जारा है और अगर प्रभू की आज आप सुनेंगे तो प्रभू आपकी सुनेंगा हलेलोई हो सकते हैं मान लो आपके आपके उपर किसी ने केस कर दिया आपको अचानक से पता चाला मुझे पर किसी ने केस कर दिया मैं क्या करूं जूठा केस किसी ने कर दिया को तोड़ी सी लड़ाई जगड़ा हुआ और जूठा केस कर दिया अपने घुसे को निकालने के लिए हो सकता है कोई आप आपको अजंट को आपने पैसे दिये तो और आपको पता चला है अजंट आपके पैसे लेकर बाग आप क्या करेंगे आप क्या करेंगे आतमत्य कर नहीं आपको क्या करना हो गाना में विस्वार जिक्राइब जिरक में मंगी मि Cake नहीं सकते आपको पता है के तथो लोग आतमतिया कर लेते जब वह वो उनको अनप अपनी लाइफ को कुछ जो उनकी इंस हैने बोख पूरी नहीं होते और वो उस दुख में खड़े नहीं रह पाते, उनको पता नहीं चलता है मैं क्या करूँ, जिर बैड नियूज में मैं क्या करूँ और कई लोग सुसाइट कर लेते, गल्द सहारा लेते तो पर क्या है आपको मैं बताना चाहता हूं कि आपको क्या करना है मालो अचान आज यंट आपके पैसे लेकर बागया आप कहते हैं क्या करें अचानक से जिनके आपने पैसे देने हैं वो कह रहे हैं मुझे दस दिन के अंदर मेरे पैसे बापस करो ने तो मैं यह कर दूगा बोग कर दूँगा आप क्या करेंगे दस दिन आपके पास उदस दिन में आप क्या करेंगे हाले लोगे कुछ भी आपकी लाइब में क्योंकि आपको तैयार रहना होता है पॉलुस कहता है मैं आगे जा रहा हूं संकट और कलेश मेरे लिए तैयार है उसने पहले ही बोल दिया दुख के विशे में परमेश्यो की सामवर्थ के बारे में बता रहा है तो मेरे जिन में जो दुख आया उस दुख के द्वारा प्रभू का सूसमाचर बड़ा और एकलीसिया को वह पत्र ही लिख रहा है और बता रहा है कि मेरे जिन में जो दुख आया उन्होंने मुझे मारा आती है लाइप में और इन यह चीजों जिक 2 करते थुख उपको स्ट्रॉॉंक करते हैं आगे बढ़ने से पहले मिंद अब प्रभू के सेवक और उसके विश्य में प्रभू ने मुझे अगे मनन कर रहा था के उसकी लाइप को देख रहा था उसकी लाइफ में कोई आसेट सेवक है असकी लाइब में एक बलस तरी ब्लेशिंग प्रभू ने दीगी पर एक ब्लैसिंग काफी साल काफी सालों से जीवन мचे बहूं और प्रह्रित गर नहीं है तो पहले एक एक लेख को सेवक नहीं ता इन देनों में प्रभू की ऐसे विग wings प्रभु मैं समझ गया यह ब्लैसिंग क्यों नहीं उसके जीवन में कि तूने उसे सेवकई में तू कभी भी किसी व्यक्ति को नहीं चुन सकता सेवकाई में जब तक वो परखा ना गया हो कोई भी बड़ी कॉंपनी गल्थ प्रोडेक्ट को लॉंच नहीं करेगी एक नॉर्मल आम बेकार प्रोडेक्ट को लॉंच नहीं करेगी तो परमेशर आप कैसे सोच सकते हैं कि परमेशर किसी को इस्तिमाल करना चाहे तो एक बेकार बक्ती को वो इस्तिमाल करेगा तो परमेशर उसे परकने के बाद इस्तिमाल करता है तो उसकी लाइप में वो क्यों नहीं आशिषी मैं समझ गया इस यह नहीं था किप्रबू उसे अपनी सेवा के लिए इस्तिमाल करना चाता है हुए तो जिसको प्रभू बड़ी महमा के लिए चुनता है बड़े कामों के लिए मतलब अपनी सेवा के लिए चाहिए वो सेवा टर्च में गिटार वे जाने के क्यों नो सेवाव सेवा है suhran criminal कितना किसी ने कि उसके शहाब से नहीं इसको जो यो काम दी अब किया उसे बाफ़ादरी के साथ किया तो मैं समझपाया कि प्रभू उससे इसलिए नहीं किए इतने चेश साथ सालों के उसकी लाइब में आज तक कुछ नहीं हुआ पर अभी भी प्रभू में बिश्वास में खड़े हैं और प्रभू का सुछ समचा प्रचार कर रहे हैं तो एक दिन प्रभू ने अपनी सेवा के लिए मसा किया किसी सेवक के द्वारा हालेलुए तो को सकता है इसलिए कई लोगों के जीर में कुछ कर आने डेता है तो चेक करे काल आप हमतर में यह उदिर और आपका फेट स्ट्रॉंग है जञेए तने कि आज परभू कि एक लेवल पर खड़े और कल आपका स्ट्रॉंग नहीं दो प्रब्लम में गिर जाए यह प्रभू को पता है इतने प्रॉब्लम इसके उपर आई जे कभी ने गिरा इसने ब्रोसा रखा मुझ पर कल इसकी उपर प्रॉब्लम तो आएगी तो भी जे ब्रोसा रखेगा और गिरेगा नहीं हालेलूही और प्रभू आपको यूज कर सकता है ऐसे मालो प्रभू को पता है कि इसकी लाइट में अगर कोई मालो अगर एक व्यक्ति प्रभू के उपर विश्वास नहीं कर पाता उसकी लाइप में प्रॉब्लम आई और वो उस प्रॉब्लम में विश्वास नहीं दिखा पाए कैसे प्रभू उसको इसको इस्तिमाल करेगा हाले हाली है वो देखता है आड़ा और खड़े रहना व्यालव व्यक्ति ह्कलिए और कई वक्त मैंने देखा दो जीजें में आपको बतार हो एक एक ऐसी की कई वत होता है प्रबु की Orth होती हैं कि सी के जिन इसलिए प्रभु उसकी लाइब में कुछ मिर्कल जाहीं करता उसके फिक्त को स्ट्रॉंग करने के लिए उस्टी परस्तिति होलतों में इस्लाटि करने को दू सरी बात है कैई कि internacional मिर्कल इस नहीं नहीं होता क्योंके आपको पता चमतर लेने की वाद उससे बना कर रखना be important है प्रबुको पता अब इसका चरितर इसका क्रेक्तर HOLIDESS इसकी फूरूति वचन पर चलना बचन पर मन करना प्रेयर लाइफ रोजयों की लाइफ इसके इतना Bible के बारे में मघ पता नहीं है मझभूत नहीं जी कि आज मैंने अगर इसको चंगयाई ए दिक तो परमेश्य चाहता है मैं बैट करूं पहले से तैयार करूं जब बैमारी जाए तो दुबारा बापस ना आए गरीबी जाए तो बापस ना आए बंदन शराब जाएं बापस ना इसकी जीवन में आये हलेलोई इसलिए प्रबु आपको तयार करता है हलेलोई गवापको पर्मानट हीलिंग देना चाहता है ऐसा निक्याशा आपने प्रबु से प्रात्ना के और आप हीलोगे खला ऑप कहेंगे फिर मेरे जीम एक इसलिए प्रभु आपके जीवन में रोकता नहीं है प्रभु खुद नहीं बेज़ता कई वक्त रोकता नहीं कुंकि शेटान नचूता है प्रभु कहता है शूने देश मैं देखूं कि जे अयूब की तरह स्रॉंग है तो इसका मतलब दुख परिशानिया आएंगी वह नुकसान के लिए नहीं वह आपकी बड़ातरी के लिए होंगी हाले लोई है तो इसी लिए कि जब आपकी life में कुछ bad news आए अगर आपके बूरे हलाच चल रहे है आपको कुछ नहीं समझ आरहा है रहा है क्या करू तो क्या करना चाहिए खाले लोई टेविद ऐसे हलात हो जाते है मेरी बिमारी हील नहीं होती ही मैं क्या करू मेरा बच्चा हील नहीं आता कुछ विवाय आद करहें? कुछ भी आपके हलाते है, तो जब कुछ CGI नहीं समझ आए, कुछ भी बूरे हलाता है, तो आपको क्या करना चाहिए? आओ हम पर मिश्रा के वचन के और से लें, निकालें कि हम दूसरा इतिहास उसका बीस अध्याए आप नोट करें उसकी एक आयत से लेकर हम तीस आयत तक पढ़ेंगे जही इसके बीच ही आज पूरा पर चाह रहा है हलेलोईया जब शेतान आपके उपर कोई भी अटैक करे हलेलोईया आपको क्या करना चाहिए आपको पता चल जाए यह प्रॉब्लम मेरी लाइब में आने जा रही है जा तो आर की जब पार की कुछ हॉस्पिटल में डक्टर बोले जा तो मां बचेगी जाँ बच्चा बचेगा आप फजगे अरे क्या करें जा तो बच्चे दानी निकालनी पड़ेगी ऑपरेशन करेंगे तो यह और नहीं करेंगे तो यह और आप पता नहीं लगता है है तो आपने जब जिए आपके जिनमें तो आपने इस वचन को खोलना है जो आपने नोट किया होगा हलेलोए। आपकी वो चीज खतम हो जाएगा आपको पता चलेगा कई वाध करना यह होता है कि आपको कई वक्षण बैस सोने हो थे पर जब दुख आता न एक वाचन आपक मेरी वचनों को दे और मनन करेंगे और ब्रोसा उस वचन के तरह विश्वास अंदर आएगा और वो बीमारी विश्वास के तरह प्रॉब्लम जाएगी हाले लोई है तो जब आपकी लाइब में डरे हुए हों किसी आपकी लाइब में डर का समय आए शैतान ने आपको दबाब डाला गंदा सपना आ गए ड्रावना सपना किसी ने आपके साथ कुछ भी किया ISA . और आपको क्या करना चाहिए दर रहे हुए हो कूलेंगे 20 की एक आयत में एदोम के साथ अगर हम टॉपिक पढ़े एदोम के साथ एक युद्ध हुआ और उसके विशे में हम पढ़ेंगे इसके बाद मुआबियों और अमोनियों ने उसके साथ कई मुनियों ने जुद्ध करने के लिए जहोशापात पर चड़ाई की हालिलुया अमोनियों ने और मुनियों ने जुद्ध करने के लिए किस पर चड़ाई की जहोशापात पर चड़ाई की कुछ लोगों ने मिलकर जहोशापात पर दो मंडलियों ने मुआब देखो कितने लोग मिल गे मौबी लोग अमोनियों लोग ने और उसके साथ कई मुनियों ने तीन तीन कैटागिरीज के लोग आपस में मिल गए किसके उपर हमला करने के लिए जो होशापात पर चड़ाई करने के लिए हाले लोई है जब शेतान आपको गेरे अद्बुत कई वक्त आप कहते हैं अरे एक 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 टीम जुद करने के लिए आती तो मैं जीत जाता पर जितो तीन जन्य आपस में मिलके आगे इनकी सैना तो बड़ी है मुझसे अब मैं क्या करूं इस लड़ाई में हाले लोई है अब मुझे क्या क अबरे क्या करना है हाले लोई है जुद करने के लिए चड़ाई करने के लिए जोशापात पर चड़ाई की दो आएट में लिए तब लोगों ने आकर जोशापात को बता दिया ताल के पार से एदोंदा देश की और से एक बड़ी बीड तुझ पर चड़ाई कर रही है ले हसा सोनी टामार तक जो इनकदी भी कहलाता है पहुंच गई है कहता वो जल्दी नजदीक पहुंच चुकी है वो बीड तब क्या किया तीन आय तक अगर हम सबसे पहले क्या उनने मिली बैड न्यूज आले लोगे जब बैड न्यूज मिले तो उसके बाद क्या करना है अब हम पढ़ेंगे तो यह चीजा उसको बैड न्यूज मिली जैसे मैं आपको टॉपिकल लिखाया इस एक आयत में से आपने लिखना है जब आपको कोई डर का समय आए जब आपको गब्रहट हो जब आप जो पर शेतान कोई भी अटैक करने की आपको पता चले यह प्रॉब्लम मेरे उपर आने जा रहे हैं तब आपको क्या करना जाए जब जोहु बैट में लिखेंगे नमबर एक नोट करो बीस की तीन आपने कैसे लिखना है दूसरा इतिहास उसकी बीज अदेज की तीन आयत ब्रैकट में आपने लिक है नमबर एक मुझे क्या करना चाहिए है अलेलुया नमबर एक आप जो क्या किया जोशापात ने वह आपको कहरना अजाँ है तप जयोषापा डर गया और यहवा की खोज में लग गया आपको जो बैडनीज मिलते आप भी डरते नो यह पर वो डर के बाद बैड आपके जीवन में हो आप डर जाएं आपके उपर संकट आजाए बैड नियूज आजाए निराशा में आप हो जाए अचानक किसी बात की दर निराशा आए नंबर रे क्या करो आप यहौवा की खुज में लग जाओ आपको परमिश्र का खुज में लग जाना है आपको परमिश्र खूजना शुरू करना है तो कैसे खूजंगे आपको बाइबल पढ़ना शुरू करना इंस्ट आज मैंने लोग명 को देखा ओ पसड़ी मेरे उपर पांच 0 4449 किना कर्जा बढ़ गया जी फरिजा लेनेवाले प्रैशर कर रहे तकर दाल थे प्रेश्र कोट वक्र शलए और दोक्तर की बातों को मेरे मेरे नुपर पर प्रैश्र रहा ने बहुत आपको करना यह सुल था करता है जो आपकर जरूरत हूं अनूली अजिंदगी में जो आपको जरूरत है वाँ मिल जिसके लिय Cathy करते है पृप रात्ना करते हैं अनू कि तो यहां पर युहव की खोजमें लग गए तो खोज में लग जाओ बाइबल के दौरा प्रातना के दौरा रोज्जे रखने के दौरा फायर प्रेर के दौरा ने वाशा की प्रातना के दौरा नाइट प्रेर करो कुछ समय के लिए खोज में लग जाओ प्रभु अपनी सारी चिंता मुझ पर डाल दो मुझ पर डाल दो का मतलब यह क क Laure extra आपराम से सो रहे हैं प्रभू मैंने सारी चंथा तुझ पर ढूल दी आ है तो क्या कै तुझे पुझे निसाने के लिए नहीं बोलता हूं सारी चंथामुज पर ड का सामने जो देश है तुझे दे एता हूं पर लड़ना तो तुझे होगाना तो कर तो गुलता आतों तो बढ़ा तेरी लडाई मेरी होगी पर तो कदम बढ़ा कि जीत में तुझे दूँगा ड़ाई थैधि मैं लड़ूगा हैं तो इसी लिए क्या है यहावा कि खोज में लग जातो कि खोज में आप आप क्या चीजों को करना से बस्तीत ??? तब जोशवर डर गया और यहावा की खोज में लग गया और पूरे जहुद्दा में उपवास का परचार करवाया मैंने एक बाइबल में चीज देखे जब भी किसी के देश में भी कहीं भी संकट आता था यहां पर आप जोनान नभी की स्टोरी को जानते हैं लोगं पर संकट आया और उन्हें उपवास रखे टाट ओड़ लिए इसी की हल को गए बैड नियूज मिली उसने टाट ओड़ लिए संसार से मूँ फेर लिया यही सीक्रेट है यहावा की खोज में लग जाओ जब ऐसा समय आई खालेलोई है बोकता है संकट किसमें मुझे पकार मेरी खोज कर मैं तरी सुन लूँगा खालेलोई है और क्या हुआ वो उपवास का परचार कर रहा है सब लोग उपवास रख दे उपवास करने लगे तो आप उपवास कर सकते हैं आप रेजल्ट देखें कि क्या आया बाद में पर उन्हें पहले आप देखें उन्हें किया क्या हालेलोई है वो उपवास का परचार किया वो कठे हुए वरन वैस जहूद्दा के सब नगरों से यहावा से बेंट करने को आए और वो सब क्या कर सकते हैं आप यहावा के भवन में जाएं चाहिए अपने प्रेर रूम में प्रातना के स्थान पर जाएं हालीलोई है और क्या कर सकते हैं नंबर आपने लिख है आप परमिश्र की सबसे पहले हुआ हब कि खोज में लग जाओ नंबर दो आप अपवौस का फैंसला ज्ट लो भुज Memra 9 में अगरम चार को पढ़ते हैं उनने निडिये की सहाइ stepping this उसलिए का मांगो तो तुम्हें दिये जाएगा जहावा की दोहाई दोगे तो इस तुम्हारी सुनेगा तो अपने सहाइता मांग नहीं है कि लोग दुख्य समय कुछ नहीं मुझ खोलते उनका मुझ नहीं खुलता प्रात्नम ऐसे चुप बैठे सो रहे हैं बस टेंशन ले हैं मुञ तुझे खोलना होगा दुक्ळ समय तो ही मैं सहाइता करूगा यहावा की सहाइता मँगो क्यों कि पवित्रात्मा बिना इन्वाइड किया आपकी हीजिए में काम नहीं करता आपको हो़ली स्पृρ को को इन्वाइड करना पड़ता है पवित्रात्मा आइं इस लापड क्या करना आपने 4と Yeah, 4 करना आपने 88 को कर सहाइता मांगनी है अफ्र आप अपने परिवार समेथ जो आपके साथ दोस्त है प्रेय आपके साथ कुई मसीध दोस्त है उनके साथ लीक टव कर अपनी प्रॉब्लम को अपनी शेर करो आप लेको करें तो की प्राथना करेंगे प्रातना करेंगे ऑlex करना करना बबन में जाने आ करुगा है कि शेतान का काम आपके लाज़ में दुख बेज कर आपको प्रभू के दास्तों से दूर करना संगती से दूर करना मसी आत्मिक दोस्तों से दूर करना फिर आपको पासर से दूर करना प्रभू के बबन से दूर करना और जब आप इन से दूर हो जाते हो तब क्या होता है शेत कि आप केड़ में हैं जिसके साथ जुड़े हूँ को तीसरी आत्मिक दोस्त जिसके साथ एक अट्थे हों के परात्ना करते नहीं तो आप अकेले पड़ जाएंगा गर शेतान आपके ऊपर अटेक करेगा और आप उस अटेकों मेंसे बचने पाएंगे कुए आपके पास संग पढ़ेंगे बीस की पांच आई शेमा नमबर आपने क्या करने हैं बीस की पांच लिखो दूसरा इतियास उसका बीस से दैस की पांच आई ब्रेक्ट में लिको नमबर शे जो आपने करना है काम हलेलोई पांच में लेकर तब यहोशापात यहावा के बवन में नए आंगन के सामने जहूदियों और जुरुशलेमियों की मंडली में खड़ा होकर यह कहने लगा बवन में बवन में गया मंडली में गया मंडली में जाकर यह कहने लगा है हमारे पित्रों के परमेश्र यहावा कि क्या तू स्वर्ग में परमेशुर नहीं और क्या तू जाती जाती के सब राज्य के उपर प्रभूता नहीं करता और क्या तेरे हाथ में ऐसा बल और प्राकर्म नहीं के तेरे सामने कोई तेरे सामने के तेरा सामना कोई नहीं कर सकता वो परमेश्र की सामर्थ के बारे में बता रहा है और महमा कर रहा है कि परमेश्र क्या तू तो इतना बड़ा सामर्थ है कोई स्वर्ग में तेरे तुल्ले नहीं है तो जाती जाती सब के उपर तू प्रभूता करने वाला कोई तरी सामर्द के सामने टिक नहीं सकता यह क्या किया उसने बबन में जाकर प्रात्न में जाकर क्या किया यह हौवा की सामर्द के बारे में अंगीकार किये यह हौवा की स्तूति की उसके प्राक्रम के कामों के लिए उसकी शक्ति के बारे में अपने मुझे अंगीकार किये है के वह आपने आपको मन में विश्वाश् Jam नहीं करना होता है तो मुझे विश्वाश्य नाanting करेगा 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 करे उसकी शक्ति कि सामर्त के बियंद मूझे अंग्यकार रे ए बिमारी ए तु रुसॉली आई है ना ए रिपोर्ट में पथ्री आई है ना जो गिल्टी मेरी पैदा होने शुरू हो चुकि बाड़ी के किसी भी पार्ट में सुन मेरी बात को यहावा इतना सामर्ति है उसके सामने तो कुछ नहीं है बिमारी तूब बड़ी नहीं है मेरा पर मेशति बड़ा है फो मेशती चंगा करने वाला परमेशर है कि अपनी स्मुर्थ के द्वारा एक आकाष को बिना पिल्लर के टाना हुए है वह तो इतना सामर्ती परमेश्र आकाष का स्निगासन पृतमार ने तेख्न की मिक्शन कि से ईतन वो समर्ती पर मेशता तूं क्या चीज है शैतान हालेलोहिया तूं क्या चीज है हालेलोहिया आपने बोलना है कि तूं क्या चीज है शैतान तूं क्या कर सकता है हालेलोहिया तूं क्या कर सकता है तो यह आपका ब्रोसा उसने प्रमेश्र के प्राकरम के सामर्द के बारे में अंगीकार किया हालेलोह उसने अंगीकार किया उसने अंगीकार किया सामर्थ के काम के लिए तो आपको भी क्या करने है पर मेश्र को ऐसे शब्द बोलने है प्रातना में जाकर कब को किस बोलता हूं जब आप डरे हुए हो जब आपको बैड नीज कोई मिले जब शेतान आपके अपर कोई अटैक करे जब आपको पता चले यह जिंदगी मेरी होने वाला है तो आपको क्या करने जब आप निराश्या में हो जब आपको को दुख की ख़बर मिले तो आपको नंबर शे क्या करना है आपको आपको क्या करना है आपको यहावा के ऐसे शब्द बोलने जिस तरह ऐसे उनने आने वाले कि तो अब यजने प्रातनां की हाले में तो प्रमिश्र को हिलाने वाली प्रात्ना और मेह्मा करने मेहमा की शबद बोलने ऐसे मेहमा की शबद बोलने प्रात्ना में केवल बिंती नहीं करनी कि लो कहते हैं ओ प्रभुजी मारगे जी लुट होगे जी बरवाद होगे जी परमेश्व मेरा की बढ़ूगा जी मेरे बच्चें था की बढ़ूगा आप प्रात्ना करना शुरू कर जिस आत्मा ने येश्यो को मुर्दों में से जिंदा कर दिया मेरी इस मस्या से मुझे क्यों ना अजाद करेगा क्यों ना चंगा करेगा हालिलूया तो आपको महमा करने प्रभू को हिलाने वाली हालिलूया तो अब हम हम बीस की नौ आयत को पढ़ेंगे और सात्मा पॉइंट लिखेंगे के दुख के समय में बैड नूज के समय में नराश्या के समय में आपको क्या करना चाहिए हालिलूया पॉइंट नंबर साथ आपको क्या करना होगा साथ पर लेकर आपका आपको अपना ब्रोसा परमेशर पर लेकर आना होगा आपको अपने बिश्वाश को बढ़ाना है किया करना अपने ब्रोसे को और विश्वाश को बढ़ाना है हम पढ़ेंगे जोश्चा पातने कैसी अपने ब्रोसे को विश्वाश को बढ़ाया साथ बीस की नौ आध को पढ़ेंगे कहता है जदी तलवार जा मरी अत्वा अकाल यह कोई बिपत्ती हम पर पड़े तो भी हम उसके बबन के सामने इसके सामने क्योंकि वो बबन में घया आपको चर्च में जाना होता है कि लोग मैंने देखा दुख के दिनों में चर्च आना बंद कर देते हैं आप तो गये फिर अगर आपने दुख प्रॉब्लम के समय चर्च नहीं गए आप क्योंकि बहां पर प्रभू आपको शुड़ाएगा आपको चर्च के दर्वाजे पर जाना है दुख के समय में प्रॉब्लम में अगर आप चर्च नहीं जा सकते हाउस प्रेयर चर्च की कॉल सेंटर पर कॉल खड़े होकर अपने कलेश के कारण तेरी दोहाई देंगे और तू सुनकर हमें बचाएगा कहता है चाहे हमारे विवत्ति बड़े तो भी हम अपने अपने आपको तुरे सामने लेकर आएंगे तो भी हम तो भी हम तो भी हम तो भी हम तेरे नाम में तरे बबन में आकर खड़ होकर अपने कलेश के कारण तेरी दोहाई देंगे और तू सुनकर हमें बचाएगा कहता है चाहे हमारे ओपर कोई संकट आए हम तुझे कंप्लेंट नहीं करेंगे ओ प्रभु जे वेपत्ती क्यों आई क्यों तुने ऐसा होने दिया हम तुछ पर कंप्लेंट नहीं करेंगे तो भी हम तेरी दुहाई देंगे अगर हमारे उपर दुख भी आ जाए तो हम खड़े होकर तेरी दोहाई देंगे कि तूने हमें कि तू सुनकर हमें बचाएगा उसने उन्होंने ब्रोसा लेकर आया चाहे हम पर दुख आ जाए चाहे सामने वाला देश हम पर चड़ाई करने जा रहा है तीन पार्टियों को मिलाकर हम पर चड़ाई करने जा रहा है संकड का समय आगया ड़र का समय आ गया तो भी हम कंप्लेट नहीं करेंगे यहावा यह क्यों हमें मरने के लिए कर आ गया आज महीं सब्सक्राइब नहीं नहीं के ह्सटांस तो मैं आगे आपको बताऊंगा साथ नूमबर लख कुए आप और आपको बीस की बारा आयत को हम पढ़ेंगे और बारा आयत में लिखना है आटमा पॉइंट आपको क्या करना होगा जब आपकी लाइप में दुख आए बैड नियूज आए निराश्या का समा आए कुछ भी ना मालम पढ़े अब क्या करें तो आपको क्या करना है तो आपको यहां पर पढ़ेंगे हम बारा को अब उसने आगे क्या हुआ हे हमारे परमेशुर क्या तूं उनका नियाए ना करेगा जे जो बड़ी बीड हम पर चड़ाई कर रही है उनके सामने हमारा तो बस नहीं चलता हमें कुछ सुझता नहीं कि क्या करना चाहिए कहते हैं जो सामने बड़ी बीड आ चुकी है तीन पार्टियां तीन देश आपस में लड़ चुके तीन देशों के लोग कुलों के लोग भूगा अपस मेरल के माधि पर चडहाई करी हूए हूँ हम एक है वरो तीन जुड़ जुड़ अपसमें है हम में तो कुछ समझ नहीं आ रहे हमारी हाथ कड़ें है तो हमारी आंखें क्या लिखा आगे भरंटी हमारी आंखें तेरी और लगी हुई है हालेलोया क्या बात है दुख के समय में आंके कहां लगी हुई है तेरी और क्यता है और बाइबल में क्या लिखा है दर्मी दुहाई देता है यहावा सुनता है और उसे हर बिवत्ती से मुक्त करता है हालेलोया प्रत तो उमारी आंक earlier लिए। आपको क्या करना है नंबर आठ आपको भी प्रभू के सामने संपूरन मन से आपको जुख जाना है हाले लोई प्रभु के सामने जुख जाना है अपने आपको पूरी तरह से अगर आप प्रभु में नहीं है और आपके उपर संकट आया आपने नए नए लाइव मिटिंग देखनी शुरू की अरे संसार की चंता बूल जा लोगों की बा आप में देता हूं कई प्रभु ने किसे को चुना है आपको पता जो लोग नए लाइव में जुड़े हैं अभी वफ्तिस्मा नहीं लिया उन्होंने आप पहले ही से चुने हुए हैं अगर आप प्रभु की चुनी हुए बेड़ है ना कोई आपको रोक नहीं सकता आप ख पता जो दीट वयक्ति है जे मानने वाला नहीं है यह जब आपके उपर पूरी प्रोड़म्स आती है आपको पता है आपकी रसॉली आई प्रभु को पता अब भी जे मेरे पास नहीं आएगा आपको प्रब्लम और बड़ी प्रब्रब को पता बिन आए आएगा आपको प्रभु में आपको पता हाथ खड़े हो चुके अब भी तु मेरे पास आया ना पहले ही आ जाता है तो आपके जब हाथ कड़े होते अब तब प्रभु के पास अब तो कुछ बचा नहीं अब तो कई लोगों को देखा उनके रिस्तर बताएंगे चर्चा जो ठीक हो जूँके चर्चा जो बुखार हड़ जुका बचीदा आए निजी आए निए बुखार बड़ा हो गया बु ठाया अब आप कहते जब बूरा al slammed लोगे न अब आप चर्च के पास आ जाते जब तो इक लाइस में बंदा 2-3 दिन गया फिर चरच में लेकर आएंगे और पिर कैंगे आपको प्रभु चंगा तो करनी पाया अरे आप अब इतना प्रभु ने आपको पुकारा आप उस समय थोड़ा दिखाते प्रभु आपको हील करता है अब आपको बड़ा विश्वास भी चाहिए ने प्रेयर आपने करते बाइबल आप नहीं करते रोज है आप ने रखते और तो प्रभु ठीक नहीं कर पाया की आप प्रपो की सुनी के वो आपकी सुनी सा Sai Haliluya तो इसी लिए क्या है आपको और का Mog wow इसलिए नहीं चर्च जाना क्या क्या हूप वे क्युषय है तो आप जिम्घाई लिर ने लिए डिर आपको इस लिए चर्च जाना तो भी जाएंगे आपकी सुनेगा संकट किसा मुझे आप मैं भी तरी सुनुगा क्योंकि मेरी सुनता आया मुझे एरादना करता है इसलिए चर्च आना जरूरी तो आपको पूरे तरह हाथ खड़े कर देने प्रभुवास तेरे सामने चुक दें तुहीं साथा प्रभुवा संसुख दरब नहीं हम क्या करें तो इन्होंने क्या किया सबकूरा कुश प्रमारी आंके तेरी और लगी है हमें मरकऊ आट समय नीने चलता हम तो उसके बाद क्या है अगे आगे आगे आपको क्या करना है बीस की तेरा आयत को हम पढ़ेंगे आपको क्या करना है कि आपको तब तक है ऐसा आज आप जुग और कहेंगे प्रभु मैंने तरी तुमेरी सुन ले जब तक प्रभु आपकी सुने ना तब तक उसे पुकारते रहना हाले लुए उन्हें ऐसा नहीं कि अपनी समझ का सहारा नहीं लिया को यार शोड़ो प्रातना एक गंटा हो गया यहावा ने उसे बात नहीं कि हाले लोई है पढ़ेगी हम आपको भी ऐसा करने तब तक पुकार आट अड़े रोट तक उतर कार टे रहो बीचीत िरह में हम पढ़ेगे इस बात को ज्युग शपात ने तब तक पोकारत जब तक यहाव ने सुन ही नहीं तब जहुद्दी अपने बाल बच्चों और इस्तरियों और पुर्चों समेथ यहावा के सन्मुक खड़े रहें वो खड़े रहें नौ आई तक वो खड़े रहें देखो तब तक खड़े रहें जब तक यहावा ने जवाब नहीं दी और अब आप नौ पॉइंट जे खतम हुए अब जे नौ बातें आपने करनी है तब तक खड़े रहें जब तक आपको यहावा उत्तर ना दे हालेलोई है कौनसी बात मैं आपको अगर दुबारा से बताओं कि आपने कि जब आपको आपकी लाइप में निराशा आए जब आपको कोई दु में लग जाओ नंबर दो उप्वास का फैंसला करो जैसा बचन के बीच में से बताया वैसे नहीं मैंने आपको पॉइंट लिखाए समझाए है कि जब यह पॉइंट करते तो योशा पास के साथ क्या हुआ वापके साथ होने वाला हालेलोई या नंबर एक यहावा की खोज में लग जाओ नंबर दो उप्वास का फैंसला करो नंबर तीन परमेशर से सहाइता मांगो इकले में जाकर गुप्त में जाकर नंबर चाहत इकटे होकर एक जुंड लेकर कुछ टीम को लेकर उनको अपना दुख विताओ उनसे अपनी प्रॉब्लम शेर करो प्रातना सब्सक्राइब करना है आठ नंबर जंगा कुछ ना समझ आए कि मैं क्या करना है आपने अपनी समझ का सहारा नहीं लेना आपने यहावार पर ब्रॉसा रकना है कि वो उत्तर देगा और वो हुमारे लिए काम करेगा और अपने पूरे तरसे अपने संपूरन मन से उन डेल दन अपने आपको हाथ खड़े कर ले ने प्रभू तुझे जीवन देते हैं बप्तिसमा लो येशु को जीवन देदो अगर येशु को जीवन दिया हुआ है फिर प्रातना निकर रहे तो प्रभू के हाथ में हाथ खड़े कर लो अपने हाथ ही दुरुदर मारना अपनी समझ का सहारा ना ले लो प्रभू के उपर ब्रोसा रखो मांगो प्रभू से और 9 पॉइंट मैंने लखाया लिखाया आपको कि जब तक उत्तर नाए तब तक खड़ है रहो हाले लोई या लिकर जब मैंने इस आयत को पड़ा कि 13 को पड़ा तब यहुदी और उसके बाल बच्चे और इस्तरियों और पूर्शों समित जहाबा के सामने खड़े रहे आपको खड़े रहना हाले लोई जे 9 पॉइंट आपने करने जब यह बात ने आपके हो हाले लोई